Hello students, welcome to my YouTube channel Shz classes. तो आज इस वीडियो में हम जो class12th की यूनिट है 13 amines उसका क्वेश्चन 7 देखेंगे। इससे पहले जो इसके 6 क्वेश्चन है वो वन बाय वन हम बिल्कुल अच्छे से एक्सप्लेन कर चुके हैं, आप चाहें तो चैनल पे जाके देख सकते हैं। तो इस क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया है, write short notes of following. हमें इनके क्या लिखने हैं, शॉर्ट नोट्स। किस किस के, Carbylamine रिएक्शन क्या होती है, diazotisation क्या होता है, होफमैन ब्रोमाइड रिएक्शन क्या होती है, then coupling reaction, then ammonolysis, acetylation and Gabriel phthalimide reaction. तो अब हम इनको वन बाय वन देखेंगे। देखो जो Carbylamine रिएक्शन है इसका मैकेनिज्म मैंने इससे पहले वाले वीडियो में बिल्कुल अच्छे से एक्सप्लेन किया है, आप चाहें तो चैनल पे जाके देख सकते हैं, ठीक है। तो अब हम इसकी सिंपल नोट्स लिखेंगे। तो यहाँ पे मैं सिंपल आपको इक्वेशन लिखाऊंगी, किसी भी चीज़ का मैकेनिज्म नहीं बताऊंगी क्योंकि जो भी मैकेनिज्म से संबंधित वीडियो थी वो मैंने पहले ही अपने चैनल पे डाल दी है, आप चाहें तो वहाँ से मैकेनिज्म देख सकते हैं, नहीं यहाँ पे हम सीधा ये देखेंगे कि कौन सी रिएक्शन कैसे होगी। तो देखो जो अपनी Carbylamine होती है वो किसके द्वारा दी जाती है, एलिफेटिक एंड एरोमेटिक दोनों के द्वारा, both aliphatic and aromatic primary amines. किसके द्वारा दी जाएगी ये, प्राइमरी amines के द्वारा, primary amines when treated with chloroform, chloroform in presence of alcoholic KOH, KOH, KOH produces isocyanide, isocyanides या क्या बोलेंगे हम यहाँ इसको, Carbylamine। इसका जो मैकेनिज्म है इससे पहले मैंने वीडियो में बिल्कुल अच्छे से एक्सप्लेन किया है। This is called Carbylamine reaction. तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, इसका मैकेनिज्म मैंने बता दिया है। तो यहाँ पे सिंपल हम इसकी इक्वेशन लिखें, क्या लेना है, एमीन लेना है। आर क्यों लिखा है हमने, ताकि जो अपना वो एलिफेटिक भी हो सकता है, एरोमेटिक भी हो सकता है, जो आपको लिखना है वो वहाँ पे लिख लेना। C H C L three which is our chloroform, साथ में क्या थ्री के ओ एच मतलब अल्कोहलिक के ओ एच हमने बोला था, वहाँ से हमें क्या मिलेगा, आइसोसाइनाइड। तो ये हो गया। जब सी से कनेक्ट होता है कोई भी अपना एल्काइल ग्रुप के साथ, जब साइनाइड ग्रुप का सी कनेक्ट होता है तो वहाँ पे हम उसको साइनाइड बोलते हैं, एन से जुड़ा होता है तो वो हम बोलते हैं आइसोसाइनाइड, आइसोसाइनाइड।
साइनाइड और साथ में यहाँ पे मिलेंगे थ्री के सी एल मोलिक्यूल और साथ में मिलेंगे थ्री एच टू मॉलिक्यूल्स। तो this is our carbylamine reaction. इसका मैकेनिज्म आप चाहे तो चैनल पे देख सकते हैं। अब जो नेक्स्ट है अपना वो क्या है, diazotisation. तो देखो diazotisation अपना क्या हो जाएगा कि जब हम कोई भी प्राइमरी एरोमेटिक एमाइन ग्रुप लेंगे उससे हम डाइजोनियम साल्ट बनाएंगे, उसको हम क्या बोलेंगे, diazotisation बोलेंगे। इसका भी जो मैकेनिज्म है मैंने अपने चैनल पे पहले इससे वीडियो में समझाया हुआ है, तो यहाँ पे हम सिंपल इसकी डेफिनेशन देखेंगे। तो क्या लिखेंगे हम, the process of conversion of of primary aromatic amino compounds amino compounds into diazonium salt into diazonium salt is called diazotization. ठीक है, तो क्या लिखेंगे हम कि मान लिया यहाँ पे अपना कोई भी एराइल ग्रुप है, ये हमने लिया क्या अपना प्राइमरी एमाइन। जब हम इसमें डालेंगे क्या N A N O two, साथ में डालेंगे हेलोजन एसिड, किस पे टू सेवेंटी थ्री केल्विन पे, तो यहाँ पे हमें क्या मिलेगा A R N two plus and X minus और साथ में एन ए एक्स और टू एच टू निकल जाएगा। इसका मैकेनिज्म मैंने अपने चैनल पे अच्छे से एक्सप्लेन किया, आप चाहें तो वहाँ से जाके देख सकते हैं। तो ये क्या मिलेगा हमें, एरीन का डाइजोनियम साल्ट साल्ट। तो यहाँ से हम क्या बोलेंगे कि देखो इस रिएक्शन को होने के लिए हमें क्या क्या चाहिए। पहले हमें चाहिए सोडियम नाइट्राइट का सॉल्यूशन, अपना जो ये वाला है सोडियम नाइट्राइट का सॉल्यूशन। उसके बाद हमें चाहिए क्या, इसमें सिंपल एक्सेस ऑफ एसिड, यहाँ पे हम एसिड लेंगे कौन सा, नॉर्मली लेते हैं एच सी एल। तो यहाँ से हम क्या लिखेंगे, this reaction is carried out in presence of of sodium nitrite and excess of acid. अब हम चलते हैं अपनी थर्ड रिएक्शन पे, which is our Hofmann bromide reaction. इसमें क्या होता है, जब एमाइड को हम ब्रोमीन और एन ए ओ एच के साथ कर, रिएक्ट करवाते हैं तो वहाँ पे हमें क्या मिल जाता है, सिंपल अपना एमाइन मिल जाता है, जिसमें एक कार्बन लेस होगी किससे, एमाइड ग्रुप से। तो देखो इसका भी जो मैकेनिज्म है मैंने अपने चैनल पे बिल्कुल अच्छे से एक्सप्लेन किया, तो आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। यहाँ पे हम सिंपल इसकी डेफिनेशन लिखेंगे, क्या होगा यहाँ पे, when an amide is treated with, with bromine in presence of of alkali solution, जो जनरली हम क्या लेते हैं NaOH alkali solution, then it is converted to to primary amine mean that has, जिसमें क्या होगी वन कार्बन लेस होगी किसी एमाइड ग्रुप से, that has one less carbon atom then starting amide. ठीक है, तो यहाँ पे this is known as our Hofmann bromide reaction. तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, हमने लिया कोई भी एमाइड, जब हम इसमें डालेंगे क्या B R two N A O H, तो यहाँ से हमें मिल जाएगा C six H five N H two. आपको इसका मैकेनिज्म देखना है तो आप चैनल पे जाके देख लेना, अलग से मैंने वीडियो बनवा बनाई है how to convert amide into amine, तो वहाँ पे जाके आप देख सकते हैं। तो अब हम चलते हैं इसके नेक्स्ट पे, which is our coupling reaction. तो ये क्या है अपना कपलिंग रिएक्शन। कपलिंग रिएक्शन में क्या होता है, इसमें लेते हैं हम two aromatic rings, two aromatic rings जो किससे जुड़ी होती हैं, अपना एन डबल बॉन्ड एन से जुड़ी होती है, मतलब डाई एजा कंपाउंड वो होते हैं अपने। तो देखो यहाँ पे हम क्या बोलेंगे कि the reaction of, the reaction of joining two aromatic rings, two aromatic rings through N double bond N bond is known as, as coupling reactions. उसके बाद क्या हो जाएगा कि जो भी ये अपनी रिएक्शन होगी इसमें क्या होता है, देखो ये वाला जो अपना कंपाउंड होता है किसमें होता है, डाइजोनियम साल्ट में। तो यहाँ से हम क्या बोलेंगे, एक तो हम लेंगे डाइजोनियम साल्ट, एक लेंगे फिनोल, तो वहाँ से क्या होगा इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन हो जाएगा। तो यहाँ से हम लिखेंगे कि arene diazonium salt salts react with, with phenol, phenol to give coloured aza compounds. कैसे, हमने क्या लेना है, एक डाइजोनियम साल्ट लेना है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, हमने ली क्या अपनी बेंजीन, और डाइजोनियम साल्ट क्या होता है कि अपना एन पे है डबल बॉन्ड, एन और सी एल नेगेटिव, ये होता है अपना डाइजोनियम साल्ट। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, सिंपल हमने क्या लेनी है साथ में O H phenol, यहाँ पे अपने इसके पास है एच, तो यहाँ पे क्या होगा सिंपल कि जो अपना ये जैसे ही अपना ये सी एल यहाँ से लीव करेगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा अपना ये जो एच है एच सी एल तो यहाँ से निकल जाएगा और ये आपस में कनेक्ट हो जाएंगे और यहाँ से जो अपना यहाँ पे न्यूट्रलाइजेशन हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा अपना सिंपल कि एच यहाँ से जाएगा, सी एल यहाँ से जाएगा और इसका क्या हो जाएगा यहाँ पे अटैक, तो यहाँ पे हमें क्या मिलेगा बेंजीन। यहाँ से देखो इसका नाम देंगे तो हम कैसे देंगे कि देखो ये जो पोजीशन होती है ऑर्थो मेटा और यहाँ पे है अपना ओ एच ग्रुप, तो पैरा पे तो हाइड्रोक्सी है, तो पैरा हाइड्रोक्सी बेंजीन, और जो इसका कलर होता है वो क्या होता है ऑरेंज। ठीक है, ये है अपनी फिनोल और ये हो जाएगा अपना बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड। ठीक है, अब देखो यहाँ पे जैसे ही इसने H plus गया है तो यहाँ पे क्या बना होगा अपना एक, यहाँ पे जैसे ये गया है तो इसने इस पे अटैक किया है तो फिनोल है ये अपनी, यहाँ पे आया क्या सी एल नेगेटिव के जाते यहाँ पे आया पॉजिटिव, और पॉजिटिव क्या करेगा यहाँ से अपना इलेक्ट्रोफिलिक रिएक्शन देगा। तो क्या बोलेंगे हम यहाँ से, this reaction proceeds through electrophilic substitution. ठीक है, अब हम चलते हैं इसके नेक्स्ट एग्जाम्पल पे। ये क्या है अपना एमोनोलाइसिस, कि जो अपना एमोनोलाइसिस क्या होता है, इसमें क्या होगा कि या तो कोई भी अपने पास हेलोजन एटम हो, कि कोई भी हमने एल्काइल हैलाइड लिया है या कोई भी अपना एल्काइल हैलाइड ऐसा है जिसमें हाइड्रोक्सी ग्रुप है, तो वहाँ पे क्या आ जाए एमाइन ग्रुप आ जाए। तो सिंपल लैंग्वेज में मान लिया कि मैंने यहाँ पे अपना एल्काइल हैलाइड लिया है या हमने लिया है ओ एच, तो इनकी दोनों की रिप्लेसमेंट होकर यहाँ पे हमें एमाइन ग्रुप मिल जाए, उसको हम क्या बोलते हैं एमाइनोलाइसिस बोलते हैं। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे कि it is a process of replacement of, of halide और hydroxy group, group with amine group. क्या कि रिप्लेसमेंट होगी किसकी, या तो हैलाइड की या तो हाइड्रोक्सी ग्रुप की, किसमें से, किसी भी एल्काइल हैलाइड्स में से या तो अल्कोहल्स में से। हाइड्रोक्सी ग्रुप हैलाइड की तो किसमें से होगी, एल्काइल हैलाइड में से, और जो अपनी हाइड्रोक्सी की होगी वो किसमें होगी, अल्कोहल में होगी। With amine group is called एमोनोलाइसिस। ठीक है, तो यहाँ से हो जाएगी अपनी एमोनोलाइसिस की डेफिनेशन। एग्जाम्पल दें तो हम क्या देंगे कि मान लिया अपने पास क्या है, सिंपल है, ये है, और इसमें हमने डाला क्या एन एच थ्री, तो जैसे ही ये बॉन्ड अपना ये डिसोसिएट होगा तो ये जो इसके लोन पेयर्स हैं ये यहाँ पे दे देंगे, तो ये हो जाएगा अपना R N H H H और यहाँ पे पॉजिटिव और साथ में क्या हो जाएगा एक्स नेगेटिव। नेक्स्ट में क्या होगा, इस पॉजिटिव को न्यूट्रलाइज करने के लिए यहाँ से एच प्लस निकलेगा, तो ये एच प्लस इसके साथ लग जाएगा, तो यहाँ पे हमें आर एन एच टू और साथ में क्या मिल जाएगा, एच एक्स मिल जाएगा। ठीक है, जैसे अपने पास है ना इसकी जो एक्सेस हो, जो भी अपना एमाइन है इसके अपने पास जो एक्सेस होगी, तो ये जो प्रोसेस हो ना ये क्या होता चलेगा, रिपीट होता चलेगा। कैसे कि मान लिया हम फिर से इसमें कोई भी अल्काइल हैलाइड डाल दें, उसके बाद क्या हो जाएगा सेकेंडरी अमीन। ये जो अपने हमें अमीन मिला है कौन सा मिला है, प्राइमरी अमीन। देखो अब हम इसकी प्राइमरी अमीन की नेक्स्ट फिर रिएक्शन करवाएंगे, एन एच टू आर एक्स ये डाला हमने, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, इसका तो एक एच और यहाँ से एक्स वो तो निकल जाएगा एच एक्स, और ये है सिंपल यहाँ पे आके कनेक्ट हो जाएगा, तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा आर एन एच और आर। अब जो नाइट्रोजन है वो दो कार्बन से अटैच है, तो ये हो जाएगी अपनी सेकेंडरी अमीन। फिर से अपना जब हम इसमें आर एक्स डालेंगे तो यहाँ से एच एक्स निकलेगा, तो यहाँ पे फिर से एन आर आर, ये जो अपना एमाइन होगा वो हो जाएगा टर्सरी एमाइन। उसके बाद देखो मान लिया कि इसमें और भी अपना ये एल्काइल हैलाइड है, अभी भी इसमें है, तो यहाँ पे है इस पे लोन पेयर्स, लोन पेयर्स हैं, तो जैसे ही ये यहाँ से लीव करेगा ये इसके लोन पेयर पीछे से अटैक कर देंगे, तो यहाँ पे हमें मिलेगा आर फोर, एन ने अपने लोन पेयर दिए हैं तो पॉजिटिव और साथ में मिल जाएगा एक्स नेगेटिव। ठीक है, ऐसा ही एल्काइल हैलाइड के केस में होगा और ऐसा ही किस में होगा जब हम अपनी एल्कोहल्स लेंगे उसके केस में भी, भी ऐसे होगा। जैसे आप देख लेना, मैं थोड़ा सा बता देती हूँ। जैसे मान लिया मैंने यहाँ पे लिया गया ओ एच और साथ में यहाँ पे डाला मैंने एन एच थ्री, तो क्या होगा जैसे ये बॉन्ड डिसोसिएट होगा इसके जो लोन पेयर्स हैं ऐसे अटैक करेंगे, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा R N H H H और पॉजिटिव, साथ में क्या निकला है O H negative. Next step में क्या होगा, इसको न्यूट्रलाइज करने के लिए यहाँ से एच प्लस जाएगा, तो यहाँ पे हमें मिलेगा आर एन एच टू और साथ में एच टू ओ। जैसे हमने यहाँ पे दिखाया है कि अगर अपने पास एल्काइल हैलाइड हो तो जो अपनी फर्दर रिएक्शन होगी ऐसा ही हम एल्कोहल के केस में भी दिखा सकते हैं। सेम जैसे यहाँ पे दिखाया, यहाँ पे हैलाइड डाला, यहाँ पे हम एल्कोहल ग्रुप डाल देंगे। ठीक है, अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट पे विच इज एसिटाइलेशन. तो देखो एसिटाइलेशन का मतलब क्या होता है, सिंपल हमें एसिटाइल ग्रुप को इंट्रोड्यूस करवाना है एसिटाइल क्लोराइड को यूज करते हुए। सिंपल है अपना ये क्या। देखो अब एसिटाइल ग्रुप कौन सा होता है, C S three C double bond O, इसको हम बोलते हैं एसिटाइल ग्रुप। तो यहाँ से हम क्या लिखेंगे, simple the introduction of Acetyl group in any compound, any compound, किसी भी कंपाउंड में एसिटाइल ग्रुप के इंट्रोडक्शन को into any compound using acetyl chloride which is our C S three C double bond O C L, और साथ में यहाँ पे क्या हो सकता है, और एसिटिक एनहाइड्राइड, एसिटिक एनहाइड्राइड वो क्या होता है अपना simple C S three C double bond O O C double bond O and C H three. तो इन दोनों में से इसमें क्या होगा, जैसे यहाँ से एक एसिटिक एसिड निकल जाएगा और एक यहाँ पे हमें क्या मिल जाएगा अपनी, यहाँ पे इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन देगा, इज कॉल्ड एसिटाइलेशन। तो कैसे, C S three C H two N H two, तो इसमें क्या होगा C H three C double bond O C L, जैसे ही ये सी एल लीव करेगा तो जो इसके एन के लोन पेयर्स हैं वो पीछे से यहाँ पे अटैक कर देंगे, तो यहाँ पे हो जाएगा अपना, सॉरी ये सी एल बाद में लीव करेगा, पहले क्या होगा अपनी ये ऑक्सीजन है ऐसे डिसोसिएट होगा, तो इसको छोड़ दो, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा C H three C H two C, जब भी आपको कार्बोनिल और एमाइन ग्रुप दिखे तो वहाँ पे रिएक्शन होनी ही होनी है, एन एच टू प्लस, ठीक है। उसके बाद क्या होगा नेक्स्ट स्टेप में, यहाँ पे है सी एल, जैसे ही ये सी एल लीव करेगा तो पीछे से ये अपने वापस से दे देगा। हमने यहाँ पे पहले सी एल को निकाल दिया, लेकिन पहले क्या होगा इसका कार्बोनिल ग्रुप पे एमाइन का अटैक होगा, तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा C S three C H two C double bond O, और साथ में यहाँ से हमें क्या मिलेगा, तो देखो इस सी के साथ एक तो ओ था, एक अपना क्या था C S three C H two, इसके साथ है अपना एन एच टू। क्या किया हमने यहाँ C S three C H two N H two, तो इसके साथ जो अपना एन एच टू है ना वो इसके साथ है, यहाँ पे हम दिखाएंगे इसके साथ, और इसने इस सी पे अटैक किया है और इस सी के साथ एक है अपना सी एच थ्री। तो यहाँ से हम क्या देखेंगे कि जो अपना सी एच थ्री है सी एच टू है, इसके साथ अपना क्या लगा हुआ है एन, और इस एन के साथ क्या लगा हुआ, तो यहाँ से हम दिखाएंगे क्या कि यहाँ पे अपना लगा हुआ है एन, और इस यहाँ से एक एच प्लस निकल जाएगा इसको न्यूट्रलाइज करने के लिए, तो एन एच, और इसके साथ ये जोड़ के इसके साथ क्या लगा होगा अपना सी एच थ्री। यहाँ पे अच्छे से लिख के दिखाऊं तो मैं क्या होगा, देखो ये अपना एच टी होगा C H three C H two N H. ये किसके साथ कनेक्ट है? इस सी के साथ। यहाँ पे आएगा डबल बॉन्ड और ये आएगा सी एच थ्री। यहाँ पे हमने थोड़ी सी मिस्टेक कर दी थी, ऐसे ये आएगा एन पॉजिटिव और ये एच हो जाएगा। इसके साथ एन है, C H three C H two के साथ एन है, हमने यहाँ पे बाई मिस्टेक सी के साथ लगा दिया था, ठीक है। तो यहाँ पे अपना जो ये एसिटाइलेशन है वो कंप्लीट होता है। अब हम चलते हैं किस पे, गैब्रियल थैलेमाइड सिंथेसिस पे। तो देखो गैब्रियल थैलेमाइड सिंथेसिस है वो किसके लिए यूज होता है, primary alkyl halide to primary amines, primary alkyl halide to primary amines, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, हम अपना जो अपना एक एल्काइल हैलाइड लेंगे, प्राइमरी एल्काइल हैलाइड लेंगे, उसमें क्या होता है, पहले इसमें हम लेते हैं, देखो थैलेमाइड है तो इसमें हमें थैलेमाइड तो लेना ही होगा। जब हम थैलेमाइड की के ओ एच के साथ रिएक्शन करवाएंगे तो वहाँ से हमें एल्काइल हैलाइड मिलेगा। पहले तो अपने पास एल्काइल हैलाइड नहीं है, हम बनाएंगे एल्काइल हैलाइड, उस एल्काइल हैलाइड से हम क्या करेंगे, वहाँ पे अपना ये रिएक्शन दिखाएंगे। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे कि एक chemical process, process that converts primary alkyl halide into primary amine is called Gabriel phthalimide reaction. कैसे? इसमें हम लेते हैं क्या, पहले गैब्रियल थैलेमाइड, हमने लिया गैब्रियल थैलेमाइड। तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो अपना गैब्रियल थैलेमाइड क्या होता है, सी ओ, सी ओ और एन एच। जब हम इसमें डालेंगे के ओ एच, के ओ एच होता है एक बेस, तो ये वो यहाँ से एच निकाल लेगा और एच टू एच यहाँ से, ओ एच यहाँ से तो चला जाएगा, और यहाँ पे हमें क्या मिलेगा अपना ये C double bond O N, C double bond O N, और ये नेगेटिव था इसके पास आएगा के प्लस और साथ में एच टू ओ निकल जाएगा, ठीक है। जब हम इसमें डालेंगे क्या, I two K I C two H five I और साथ में इसको हीट देंगे तो ये के आई तो यहाँ से निकल जाएगा और ये सी टू एच फाइव इसके साथ लग जाएगा। कैसे, benzene C double bond O C double bond O N और इसके साथ लग जाएगा अपना C two H five. Next step में क्या होगा, देखो नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, जैसे ये यहाँ से डिसोसिएट होगा तो अपने पास जो अपना हम डालेंगे इसमें एच टू ओ या H plus, H two O डालेंगे ना तो यहाँ पे तो अपना ओ एच अटैक कर देगा और एच प्लस यहाँ पे आएगा क्योंकि यहाँ पे आएगा नेगेटिव। ऐसे ही जब अपना ये बॉन्ड डिसोसिएट होगा तो यहाँ पे नेगेटिव ये एच ले लेगा और यहाँ पे क्या बन जाएगा, C double bond O H, यहाँ पे भी C double bond O H और साथ में हमें क्या मिल जाएगा N H two C two H five which is our primary amine. ठीक है, यही हमें बताना था। तो यहाँ से हम क्या लिखेंगे, बताएंगे इसमें हमने क्या लिखा है कि जब हमने लिया phthalimide, phthalimide on treatment with ethanolic KOH gives potassium phthalimide, mide which on heating, जब हमने उसको हीट दी, which on heating gives N के साथ क्या लगा हुआ है, इथाइल, एन सब्स्टिट्यूटेड थैलेमाइड्स, क्या देगा वो, एन से सब्स्टिट्यूटेड थैलेमाइड देगा। जब हम उसका हाइड्रोलाइसिस करेंगे, which on further hydrolysis, hydrolysis gives primary amine, amine. तो ये क्या पे, क्या है यहाँ पे अपना थैलेमाइड, ठीक है, ये हो जाएगा अपना पोटासियम थैलेमाइड, और यहाँ पे हमें क्या मिला है, एन सब्स्टिट्यूटेड थैलेमाइड। ठीक है, उसके बाद हमें ये मिल गया अपना प्राइमरी एमीन। तो यहाँ पे जो अपना ये क्वेश्चन है वो कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। Thanks for watching my video.